आपडेट ये है कि KKR की टीम को अब एक गेंद में चार रन चाहिए और ये देखना होगा कि क्या यहाँ पर राशद खान की टीम जो है वो जीत दर्स करती है या फिर KKR जो है वो इस सीजन की लगातार दूसरी जीत दर्स करता है क्योंकि चार रन चाहिए सिर्फ एक और दिखे बड़े जटके जरूर लगे थे अंद्र एसल आउट हो गए थे शार्दूल ठाकुर आउट हो गए थे अब यहां पर एक गेंद पर और 31 run जो है 31 run इस over में बने और यह जो है वो इस season का सबसे महंगा over रहा है और यहाँ पर जीत जो है वो KKR की जोली में आ गई है रिंकु सिंग जीत के hero रहे जिन्नोंने 21 गेंदो में 48 run बनाए और ऐसा लग रहा था कि KKR की team यहाँ पर नहीं जीत पाएगी और मुकाबला जो है वो KKR ने जीत लिया है भले ही राशिद खान ने IPS 2023 की पहली hat-trick लियो लेकिन मेला यहाँ पर लूट के ले गए है रिंकु सिंग जिस तरीके से उन्होंने यहाँ पर आखरी over में दमदार प्रदर्शन किया पांच छक्के लगाए और अपनी team को जीत दिला दी बहत के बाद उन्होंने शारदुल ठाकुर को आउट कर दिया था तो ऐसा लग रहा था कि अब KKR का जीतना मुश्किल हो जाएगा लेकिन वेंकटेश अयर और रिंकु सिंग की तूपानी पारियों की बदालत यहाँ पर KKR की team ने मुकाबला जीत लिया है और तीन विकेट से इस मुकाबले को जीतने के साथ की गुजराद टाइटन्स की इस सीजन में हार का सिलसला भी शुरू हो गया और क्या बहतरीन पारी खेली है देखिए आपको आखरी ओवर की बात बताएं तो आखरी ओवर में अगर आप देखें तो जीत के लिए चाहिए थे 29 रन छे के दो इस मुकाबले में पहले बलेबाजी करते हुए गुजराद टाइटन्स की टीम ने और उन सभी को पीछे छोड़ते हुए 207 रन बना लिये यहाँ पर केकार की टीम ने और इस मुकाबले को जीत लिया और देखिए इस मुकाबली वे जीत के हीरो तो रिंकु सिंग ही रहें और अपनी टीम को मुकाबला जिता दिया है